नमस्कार, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस ऐसा विशेष कक्षा में मैं अनिकेत देवांगन आज फिर लेकर आया हूँ अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ नए और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नावली जो आपके प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना देर किए आज के कुछ विषय सूची की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो आज की विषय सूची इस प्रकार है। आज की क्लास में हम लोग यहाँ पर देखेंगे राजकोषीय नीतियों के बारे में। तो कल की क्लास में जैसे हमने यहाँ पर मौद्रिक नीति और मौद्रिक नीति के संचालन से संबंधित हम लोग यहाँ पर प्रश्नावली किए थे। आज हम यहाँ पर बढ़ेंगे राजकोषीय नीतियों के ऊपर में। राजकोषीय नीतियाँ क्या है, राजकोषीय नीतियों के क्या यहाँ पर प्रभाव हम लोग को हमारे अर्थव्यवस्था में पड़ते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं और हमारे देश में राजकोषीय नीतियों का क्रियान्वयन कैसे होता है यहाँ पर और राजकोषीय प्रबंधन के काम यहाँ पर कैसे किए जाते हैं। तो चलिए प्रश्नोत्तर की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और आज का पहला प्रश्न इस प्रकार है, निम्नलिखित में कौन सा एक राजकोषीय नीति का भाग है? तो सबसे पहले ये राजकोषीय नीति क्या होता है इसको हम लोग यहाँ पर समझते हैं। जैसे कि कोई भी टॉपिक, कोई भी सब्जेक्ट आप लोग पढ़ते हो, उसके हेडिंग को सबसे पहले पार्ट में डिवाइड करने की कोशिश करो। जैसे हम क्या देख रहे हैं, राजकोषीय नीति दो अलग-अलग शब्दों से मिलकर बना है, राज और प्लस कोष, मतलब एक ऐसा कोष जो किसका कोष है यहाँ पर, राजा का कोष है। और नीतियाँ मतलब मैं पहले ही यहाँ पर नीति वर्ड को यहाँ पर डिफाइन कर चुका हूँ। नीति दैट मीन्स किसी पर्टिकुलर उद्देश्य की पूर्ति के लिए या किसी पर्टिकुलर गोल को अचीव करने के लिए अपनाए गए तरीका तरीके क्या कहलाते हैं यहाँ पर, नीतियाँ कहलाती है। तो वो नीतियाँ जो सीधी सी सीधी बात यहाँ पर राजा के कोष में, यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी के कोष पे यहाँ पर क्या डाले, यहाँ पर प्रभाव पड़े डाले, या फिर भारत सरकार के यहाँ पर कोष में यहाँ पर प्रभाव डाले, ऐसी सारी नीतियों को हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पर, राजकोषीय नीति। तो इसके अंतर्गत में सार्वजनिक आय नीति आएगी, क्योंकि देखो जितना भी खर्चा यहाँ पर करना है राजा को, देश के राजा को, वो सब यहाँ पर सार्वजनिक आय में जो यहाँ पर उनकी प्राप्ति हुई है उसी अकाउंट से उन लोग क्या करेंगे यहाँ पर खर्च करेंगे। तो कहने का मतलब एक तो सबसे पहले इस नीति के अंतर्गत में हम देखेंगे कि कौन-कौन से मीडियम से अपने को यहाँ पर आय प्राप्त हो रहा है और कौन-कौन से जगह में हम लोग यहाँ पर खर्च कर रहे हैं। और जब अगर इनकम कम हो जाता है और खर्चे ज़्यादा होते हैं तो ऋण की व्यवस्था हम लोग कैसे यहाँ पर करते हैं और उसको देखते हुए देश कैसे यहाँ पर बजट का क्या करता है, यहाँ पर निर्धारण करता है। तो हम क्या देख रहे हैं कि राजकोषीय नीति के अंतर्गत में हम यहाँ पर पढ़ते हैं सबसे पहले सार्वजनिक आय नीति, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर पब्लिक इनकम पॉलिसी। दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर या सार्वजनिक व्यय नीति। तीसरा हम लोग यहाँ पर देखते हैं पब्लिक डेप्ट पॉलिसी या जिसको हम लोग यहाँ पर आ, बोलते हैं यहाँ पर सार्वजनिक ऋण नीति। और चौथा हम लोग इसके अंतर्गत में जो आता है वो आता है यहाँ पर बजट। तो ये चारों जो हैं ये राजकोषीय नीति का ही क्या होते हैं यहाँ पर भाग होते हैं। तो कहने का मतलब एक पर्टिकुलर उद्देश्य, यहाँ पे उद्देश्य क्या है, अगेन सेम उद्देश्य जो पूरे अर्थव्यवस्था में यहाँ पर चला आ रहा है यहाँ पर कि मार्केट स्टेबल रहे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर रोज़गार मिले, गरीबी बेरोजगारी जैसे यहाँ पर समस्या क्या हो यहाँ पर दूर हो, ठीक है कि नहीं, और मांग व आपूर्ति का जो चयन है वो सदैव यहाँ पर बना रहे। तो ये कुछ यहाँ पर मुख्य रूप से यहाँ पर राजकोषीय नीति के भी क्या होते हैं यहाँ पर उद्देश्य होते हैं। और इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए सरकार जो है हम क्या देख रहे हैं मैनेज्ड तरीके से इन सारे यहाँ पर पॉलिसी को क्या करता है यहाँ पर रन करता है। तो इस प्रश्न के अनुसार हम क्या देख रहे हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक राज, राजकोषीय नीति का भाग है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, उत्पादन नीति, कर नीति, विदेश नीति और ब्याज दर नीति। तो हम क्या देखेंगे यहाँ पर, ऑप्शन क्या होगा बी, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर बोला कर नीति मतलब देखो पब्लिक इनकम को बढ़ाने के लिए सरकार क्या लगाती है या सार्वजनिक आय को बढ़ाने के लिए यहाँ पर सरकार क्या लगाती है, अलग अलग प्रकार के यहाँ पर टैक्स लगाती है। तो कर नीति किससे संबंधित है अपना यहाँ पर राजकोषीय नीति से क्या है अपना संबंधित है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। इनमें से क्या राजकोषीय नीति का भाग यहाँ पर नहीं है। तो जैसे कि हमने पिछले ही यहाँ पर प्रश्न में यहाँ पर पढ़ा था इसे कि राजकोषीय नीति का भाग क्या क्या होता है, सार्वजनिक आय नीति, सार्वजनिक व्यय नीति, सार्वजनिक ऋण नीति। लेकिन ये साख की राशनिंग जो है वो राजकोषीय नीति का भाग यहाँ पर नहीं होता। इसे हम यहाँ पर मौद्रिक नीति के अंतर्गत में जो क्वालिटेटिव टूल थे या गुणात्मक उपाय थे जो आरबीआई के द्वारा यहाँ पर मार्केट को स्टेबल करने के लिए यहाँ पर मार्केट में गुणवत्तापूर्वक यहाँ पर कार्य करने के लिए आरबीआई के द्वारा यहाँ पर अपनाया जाता है। तो ये साख राशनिंग, लोन राशनिंग किसका यहाँ पर भाग होता है भाई, ये अपने मॉनेटरी पॉलिसी के क्वालिटेटिव अप्रोच का क्या होता है यहाँ पर पार्ट होता है, जिससे बैंकों की काम करने की यहाँ पर दक्षता क्या होती है, बढ़ती है। तो हम क्या देख रहे हैं इसमें प्रश्न में क्या पूछा है यहाँ पर, राजकोषीय नीति का भाग नहीं है तो क्या होगा, साख की राशनिंग। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में कौन राजकोषीय नीति निर्धारण करता है। तो हम क्या देख रहे हैं कि भारत की अगर बात करते हैं, पिछले क्लास की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो मौद्रिक नीति का संचालन यहाँ पर कौन कर रहा है, देश में एक सर्वोच्च संस्था है, एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, एक स्वतंत्र निकाय है जिसे हम कहते हैं यहाँ पर आरबीआई। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि राजकोषीय नीति, मैंने ऑलरेडी पहले यहाँ पर बताया, राजकोष दैट मीन्स राजा का कोष, और राजा दैट मीन्स यहाँ पर कौन, किसकी बात की जा रही है, यहाँ पर सरकार की यहाँ पर बात की जा रही है। तो निम्नलिखित में से कौन यहाँ पर राजकोषीय नीति का निर्धारण करता है, तो क्या योजना आयोग करता है क्या? बिल्कुल भी नहीं। योजना आयोग योजना से संबंधित यहाँ पर चीज़ों को क्या करता है, यहाँ पर लेकर आता है। वित्त आयोग, वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक। तो हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि भाई भारत में राजकोषीय नीति का निर्धारण यहाँ पर कौन कर रहा है? तो सीधी सी बात है कौन कर रहा है अपना यहाँ पर वित्त मंत्रालय। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय या फिस्कल नीति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो अगेन यहाँ पर किसकी बात की जा रही है? राजकोषीय नीति या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी का रिलेशन निम्नलिखित में किसका, किसके साथ है? तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि फिस्कल पॉलिसी की यहाँ पर बात की जा रही है, तो मुद्रा ऑप्शन ए की ओर जब हम जाते हैं तो क्या पढ़ते हैं, मुद्रा की उस मात्रा से जो बैंक अर्थतंत्र में डालते हैं। बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर बैंक डाल रहे हैं तो सीधी सी बात है यह मौद्रिक नीति का क्या होगा यहाँ पर भाग होगा। तो ऑप्शन ए क्या होगा, इनकरेक्ट। कर लगाने और शासन के व्यय से संबंधित नीति, तो ऑलरेडी हमने यहाँ पर पढ़ा हुआ है कि राजकोषीय नीति के क्या क्या यहाँ पर अंग है, तो सार्वजनिक आय नीति, सार्वजनिक व्यय नीति, सार्वजनिक ऋण नीति और बजट नीति। ये किसके भाग होते हैं यहाँ पर, फिस्कल पॉलिसी या राजकोषीय नीति के क्या होते हैं यहाँ पर भाग होते हैं। तो कहने का मतलब ऑप्शन बी क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा कि वित्तीय या फिस्कल नीति का संबंध निम्नलिखित में किसमें है, तो किसमें से है यहाँ पर सरकार के कर लगाने और शासन से संबंधित व्यय से संबंधित यहाँ पर क्या होगी, ये नीति होगी। तो चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन केंद्र सरकार के चालू खाते में के आय के स्रोत हैं? तो अगर हम लोग बात करते हैं चालू खाते के आय के स्रोत की यहाँ पर बात कर की जा रही है, दैट मीन्स यहाँ पर बात की जा रही है सार्वजनिक आय की बात की जा रही है। तो सार्वजनिक आय या पब्लिक इनकम हम किसके, किसे कहते हैं, ये सबसे पहले हम लोग यहाँ पर समझते हैं। तो पब्लिक इनकम दैट मीन्स यहाँ पर सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर, देखो जितनी भी गणना यहाँ पर करनी है हम लोग को कब करनी है, एक वित्तीय वर्ष के लिए करनी है या एक फाइनेंशियल ईयर के लिए करनी है। तो अगर हम सार्वजनिक आय की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो सरकार के द्वारा एक वित्तीय वर्ष में अपने सारे सोर्सेज से प्राप्त जो इनकम होगा वो कौन सा इनकम कहलाएगा, अपना पब्लिक इनकम या सार्वजनिक आय कहेंगे। तो जैसा कि हम लोग क्या देख रहे हैं कि सार्वजनिक आय से क्या समझते हैं हम लोग कि सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में, एक वित्तीय वर्ष में अपने सारे सोर्सेज से प्राप्त इनकम को हम लोगों ने क्या बोला यहाँ पर, सार्वजनिक आय बोला। अब इस इनकम को दो कैटेगरी में हम लोग यहाँ पर डिवाइड यहाँ पर करते हैं। एक को हम लोग यहाँ पर बोल रहे हैं रेवेन्यू इनकम, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर राजस्व आय। दूसरे को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं कैपिटल इनकम या पूंजीगत आय, या हम क्या बोलते हैं पूंजीगत आय। जिसमें रेवेन्यू इनकम से क्या समझते हैं हम लोग यहाँ पर, रेवेन्यू इनकम वो इनकम यहाँ पर होता है सरकार को, जिसे हम लोग क्या देख रहे हैं, जो करों के माध्यम से टैक्स के माध्यम से या नॉन टैक्स मीडियम से जो यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करता है, प्राप्त करता है। तो रेवेन्यू इनकम सरकार का वो इनकम होता है या एक वित्तीय वर्ष में प्राप्त वो इनकम होता है जिसे वो भविष्य में वापस से लौटाता नहीं है, दैट मीन्स उसमें कोई भी लाइबिलिटी या देयता सृजित नहीं होती है। ऐसे इनकम को हम लोग क्या बोल रहे हैं, रेवेन्यू इनकम हम लोग बोल रहे हैं। वही हम लोग कैपिटल इनकम क्या बोलते हैं कि सरकार के उन सारे, सरकार को उन सारे सोर्सेज से प्राप्त इनकम होता है जिसे भविष्य में लौटाना पड़ता है। दैट मीन्स ये एक उधार का पैसा होता है, इसमें एक लाइबिलिटी या देयता क्या होती है, सृजित होती है, या फिर सरकार अपनी संपत्ति को बेचकर या विनिवेश वगैरह के माध्यम से यहाँ पर सरकार जो पैसे को क्या करता है, यहाँ पर अर्न करता है। तो हम क्या देख रहे हैं कि पूंजीगत इनकम, भाई सीधी सी बात है, वो इनकम जिसे भविष्य में क्या करना पड़ता है, हमको लौटाना पड़ता है, दैट मीन्स इसमें देयता या लायबिलिटी क्या होती है यहाँ पर गवर्नमेंट की सृजित होती है, इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, कैपिटल इनकम। तो इसके अंतर्गत में हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई जितने भी यहाँ पर गवर्नमेंट ऋण लेके रखी है, ठीक है, इसके अलावा मैंने क्या बोला यहाँ पर विनिवेश के द्वारा यहाँ पर जो राशि प्राप्त की गई है, विनिवेश या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर डिस इन्वेस्टमेंट की बात जब हम लोग यहाँ पर करते हैं, इवन दो हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार अपने असेट वगैरह क्या कर दे रही है, यहाँ पर बेच दे रही है, इसे हम यहाँ पर पूंजीगत आय के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है सरकार के चालू खाते की यहाँ पर बात की जा रही है, दैट मीन्स रेवेन्यू इनकम की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। तो मैंने क्या बोला, रेवेन्यू इनकम क्या होता है कि सरकार को एक फाइनेंशियल ईयर में अपने सारे सोर्सेज से प्राप्त वो इनकम जिसको वो भविष्य में लौटाता नहीं है, दैट मीन्स उसमें कोई भी लाइबिलिटी यहाँ पर क्रिएट नहीं होती है, कोई भी देयता यहाँ पर क्रिएट नहीं होती है। तो कहने का मतलब चालू खाते में आय के क्या क्या सोर्स है, चलो हम लोग यहाँ पर स्टेटमेंट की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो जिसमें हम लोग पहले क्या देख रहे हैं, निगम कर। तो कॉर्पोरेट टैक्स की जब यहाँ पर बात करते हैं तो सरकार आ, ये कॉर्पोरेट टैक्स क्या है, कंपनी के यहाँ पर लाभ पर लगने वाला यहाँ पर कर है, जो कि लाभ वितरण से पूर्व यहाँ पर कंपनी के ऊपर में लगाकर वसूला जाता है। तो हम क्या देख रहे हैं, कॉर्पोरेट टैक्स से जो यहाँ पर सरकार को पैसा प्राप्त हो रहा है, तो जैसे कि मैंने क्या बोला यहाँ पर कि जो टैक्स रेवेन्यू है या टैक्स है वो सरकार के रेवेन्यू इनकम का क्या हो रहा है यहाँ पर भाग हो रहा है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, तो सीधी सी बात है ये सरकार के चालू खाते में क्या होगा यहाँ पर शो होगा। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं कि सार्वजनिक प्रतिष्ठानों से प्राप्त यहाँ पर लाभ, ये नॉन टैक्स रेवेन्यू का क्या होता है यहाँ पर प्राप्त होता है। जो सरकारी खुद की कंपनी है यहाँ पर सरकार अपने ऊपर में कोई टैक्स तो नहीं काटेगी भैया, जो भी पूरा लाभ होगा वो किसका लाभ होगा यहाँ पर, सरकार का ही लाभ होगा। क्या इसमें कोई भी देयता सृजित होती है क्या, लाइबिलिटी सृजित होती है क्या, नहीं होती। ठीक है, तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि सार्वजनिक प्रतिष्ठानों से प्राप्त लाभ भी यहाँ पर चालू खाते में ही क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, राष्ट्रीय बचत पत्रों का यहाँ पर विक्रय। भाई गवर्नमेंट के पास में जब यहाँ पर पैसे कम पड़ते हैं तो ओपन मार्केट में राष्ट्रीय बचत पत्र वगैरह की क्या की जाती है, यहाँ पर बिक्री की जाती है, ताकि सरकार को क्या हो, अर्निंग हो। दैट मीन्स जब उसकी मैच्योरिटी पीरियड उस बचत पत्र की यहाँ पर कंप्लीट होगी, गवर्नमेंट भाई सपोज करो जैसे किसान विकास पत्र की मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ, एक एग्जाम्पल है। किसान विकास पत्र सरकार ने यहाँ पर ओपन मार्केट में क्या हुआ, यहाँ पर बेचा, ठीक है। सपोज करो वो जो पत्र है दस हज़ार मूल्य का है, तो गवर्नमेंट यहाँ पर एक पत्र यहाँ पर जारी कर रहा है जिसे एक आम इंसान यहाँ पर खरीदता है, तो वो दस हज़ार रुपया किसको जाएगा यहाँ पर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जाएगा। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि इसमें एक देयता क्या हो रही है, सृजित हो रही है। तो जैसे राष्ट्रीय बचत पत्र वगैरह का यहाँ पर जब ओपन मार्केट में विक्रय किया जाता है तो उसके मैच्योरिटी पीरियड ओवर होने के बाद में हम लोग क्या देख रहे हैं, सरकार को वापस से ब्याज सहित पैसा सामने वाले को यहाँ पर लौटाना पड़ता है। दैट मीन्स इसमें अगर देयता सृजित हो रही है तो ये किसका यहाँ पर भाग होगा, पूंजीगत आय का क्या होगा यहाँ पर भाग होगा। वहीं हम देखते हैं कि विश्व बैंक से प्राप्त ऋण, तो भाई जितने भी ऋण वगैरह हैं ये सब यहाँ पर पूंजीगत आय के यहाँ पर क्या होते हैं, भाग होते हैं। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, ये दोनों यहाँ पर चालू खाते में आय के यहाँ पर स्रोत नहीं होंगे। तो केवल क्या करेक्ट होगा यहाँ पर, निगम कर और सार्वजनिक प्रतिष्ठानों से प्राप्त यहाँ पर लाभ किसका भाग होगा यहाँ पर, चालू खाते में क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। तो option one and two, that means हम लोग क्या देख रहे हैं, ऑप्शन बी क्या होगा इसका यहाँ पर करेक्ट होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको या किनको भारत सरकार के पूंजी बजट में यहाँ पर शामिल किया जाता है। तो जैसे कि मैंने क्या बोला, यहाँ पर भारत सरकार के पूंजी बजट की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है, किसे भारत सरकार के यहाँ पर पूंजी बजट में हम लोग यहाँ पर शामिल करते हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर पूंजी बजट या तो पूंजीगत आय की यहाँ पर बात की जा रही है, या तो हम लोग क्या देख रहे हैं, पूंजीगत व्यय की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर स्टेटमेंट की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। जैसे सड़कों, इमारतों, मशीनरी आदि जैसे परिसंपत्तियों के अधिग्रहण पर किया गया व्यय, दैट मीन्स यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, पूंजीगत व्यय की बात की जा रही है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं, चूंकि ये राजकोषीय नीति का एक यहाँ पर अंग है जिसको हम लोग पढ़े थे कि सार्वजनिक व्यय। तो दूसरा जो हम लोग यहाँ पर अंग पढ़े थे वो क्या पढ़े थे, सार्वजनिक व्यय। तो सार्वजनिक व्यय की अगर बात करते हैं तो जैसे सार्वजनिक आय क्या देखे थे हम कि सरकार को एक फाइनेंशियल ईयर में अपने सारे सोर्सेज से प्राप्त इनकम क्या कहलाया था, सार्वजनिक आय कहलाया था या पब्लिक इनकम कहलाया था। वही हम लोग जब बात करते हैं सार्वजनिक व्यय की हम लोग बात करते हैं या पब्लिक एक्सपेंडिचर की हम जब यहाँ पर बात करते हैं तो पब्लिक एक्सपेंडिचर किसको बोलते हैं, सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में किया गया समस्त खर्चा क्या कहलाता है यहाँ पर, ये जो खर्चा है क्या कहलाता है यहाँ पर, सार्वजनिक व्यय कहलाता है। अब देखो इसके भी दो मीडियम है यहाँ पर, एक तो सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, राजस्व व्यय, और दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, पूंजीगत व्यय।
तो राजस्व व्यय किसे बोलेंगे हम लोग यहाँ पर कि सरकार के द्वारा एक वित्तीय वर्ष में किया गया वो खर्चा जिससे सरकार को कोई भी यहाँ पर इनकम ना हो, कोई भी यहाँ पर इनकम जनरेट ना हो, उसे हम क्या बोलेंगे, राजस्व व्यय बोलेंगे। तो दैट मीन सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में किया गया वो खर्च जिससे सरकार को कोई भी इनकम नहीं होता, उसको हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पर, राजस्व व्यय। तो सरकार के काफ़ी सारे व्यय हैं यहाँ पर जो कि डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर किए जाते हैं, क्योंकि भारत चूँकि हम लोग क्या देख रहे हैं, एक बहुत बड़ी जनसंख्या वाला यहाँ पर देश है, हमारे यहाँ सामाजिक समस्याएं भी क्या है यहाँ पर ज़्यादा हैं, तो सरकार विभिन्न योजनाओं के माध्यम से उसको लाभ यहाँ पर पहुँचाने की क्या करता है, कोशिश करता है। तो जिस जो सरकार वहाँ से इनकम के बारे में यहाँ पर नहीं सोचता, तो ये किसका यहाँ पर पार्ट होगा, राजस्व व्यय का क्या होगा, पार्ट होगा। लेकिन पूंजीगत व्यय उस व्यय को बोलेंगे या उस खर्च को बोलेंगे जो सरकार एक फाइनेंशियल ईयर में तो करता है, लेकिन किस लिए करता है यहाँ पर, ताकि उसकी इनकम क्या हो यहाँ पर जनरेट हो। दैट मीन सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में किया गया वो खर्च जिससे सरकार को क्या प्राप्त हो, इनकम प्राप्त हो। तो सरकार कहाँ कहाँ खर्च कर सकता है, हो सकता है किसी दूसरे देश को यहाँ पर क्या दे, उधार दे दे, या फिर कोई मशीनरी यहाँ पर पार्ट खरीद ले, क्योंकि जब जैसे मशीनरी पार्ट में यहाँ पर खर्च किया तो देखो शुरुआत में सरकार का खर्च है वो, लेकिन हम लोग क्या देख रहे हैं कि जैसे ही वो मशीन यहाँ पर रन करने लगेगा वो और भी वस्तुओं का क्या करेगा, प्रोडक्शन करेगा, और जैसे जैसे वस्तुओं का प्रोडक्शन होते जाएगा हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार की इनकम भी क्या होते जाएगी, बढ़ते जाएगी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये वो सारे खर्चा होते हैं जिसमें सरकार पूंजी प्राप्त करने के उद्देश्य से यहाँ पर करती है। तो चलिए ऑप्शन की ओर अब हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो प्रश्न वापस से पढ़ेंगे हम, निम्नलिखित में से किसको या किनको भारत सरकार के पूंजी बजट में यहाँ पर शामिल किया जाता है। तो ऑप्शन में यहाँ पर आते हैं जैसे सड़कों, इमारतों, मशीनरी आदि जैसे परिसंपत्तियों के अधिग्रहण पर व्यय। तो चूंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर मशीनरी वाला भाग हो गया यहाँ पर, या हम लोग क्या देख रहे हैं कोई यहाँ पर असेट यहाँ पर खरीदा गया, तो ये सब हम लोग क्या देख रहे हैं कि पूंजीगत बजट में यहाँ पर क्या किया जाता है, इसे यहाँ पर शामिल किया जाता है। वहीं हम लोग क्या देख रहे हैं कि विदेशी यहाँ पर सरकारों से प्राप्त ऋण की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो चूंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि विदेशी सरकारों से प्राप्त ऋण, ठीक है, तो अगर हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर वहाँ से ऋण हम लोग यहाँ पर प्राप्त किए हैं तो इसको हम लोग को भविष्य में यहाँ पर लौटाना भी पड़ेगा ही। क्लियर है कि नहीं? फिर हम लोग यहाँ पर क्या देखते हैं कि तीसरा, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को अनुदत्त ऋण और अग्रिम। तो हम क्या देख रहे हैं कि भाई राज्यों और संघ राज्यों को अगर यहाँ पर अनुदत्त ऋण, मतलब यहाँ पर ऋण दिया गया है या फिर अग्रिम यहाँ पर उनको यहाँ पर दिया गया है, तो ये ऋण की भी वसूली कहीं ना कहीं किसी ना किसी वित्तीय वर्ष में यहाँ पर की जाएगी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई निम्नलिखित में से किनको और किसको भारत सरकार के पूंजी बजट में यहाँ पर शामिल किया जाता है, तो भाई ये तीनों यहाँ पर भारत सरकार के यहाँ पर पूंजी बजट में क्या किए जाएंगे, यहाँ पर शामिल किए जाएंगे। तो ऑप्शन डी क्या होगा इसका यहाँ पर करेक्ट होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आप आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय का सबसे बड़ा यहाँ पर मद है। तो वर्तमान में हम क्या देखते हैं कि अगर केंद्र सरकार के बजट की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, चालू खाते की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, तो सबसे बड़ा व्यय का दैट मीन्स सरकार कौन से एरिया में सबसे ज़्यादा यहाँ पर एक्सपेंड करता है। तो अगर सरकार सबसे ज़्यादा यहाँ पर हम लोग यहाँ पर एक्सपेंड करता है, और वो भी किसकी बात यहाँ पर कर रहा है, चालू खाते की यहाँ पर बात कर रहा है, करंट अकाउंट की यहाँ पर क्या की जा रही है, यहाँ पर जब बात की जा रही है, तो करंट अकाउंट हम लोग क्या देख रहे हैं, या व्यय की हम लोग जब बात करते हैं और वो भी चालू खाते में व्यय की बात करते हैं, तो एक ऐसा सरकार के द्वारा किया गया ऐसा व्यय जिससे सरकार को कोई भी इनकम यहाँ पर नहीं होता, ऐसे खर्चों को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, भाई ऐसे खर्चों को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, करंट अकाउंट एक्सपेंडिचर, है कि नहीं। तो चलिए ऑप्शन की ओर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, प्रतिरक्षा व्यय, ठीक है कि नहीं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में सबसे बड़े यहाँ पर मद की यहाँ पर बात की जा रही है। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, परिदान। तीसरा हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, ब्याज भुगतान की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। चौथा हम लोग क्या देख रहे हैं, सामाजिक सेवाओं पर किया गया यहाँ पर व्यय। तो देखो मैंने क्या समझाया था आप लोगों को कि चालू व्यय या फिर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि राजस्व व्यय किसको बोलते हैं, जैसे सरकार को इनकम नहीं होता, ठीक है कि नहीं। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, ये चार ऑप्शन में ब्याज भुगतान पर सरकार सबसे ज़्यादा क्या करती है यहाँ पर खर्च करती है, और उससे सरकार को कोई भी यहाँ पर इनकम नहीं होता। तो हम क्या देख रहे हैं कि चालू खाते में व्यय का सबसे बड़ा मद कौन सा होगा, यहाँ पर ब्याज भुगतान होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। जब हम संघीय बजट की हम लोग बात करते हैं तो राजकोषीय घाटे का यहाँ पर अर्थ क्या होता है। देखो राजकोषीय घाटा किसको बोल रहे हैं कि सरकार के द्वारा एक वित्तीय वर्ष में लिया गया समस्त जो कर्जा होता है वो क्या कहलाता है, राजकोषीय घाटा कहलाता है, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर फिस्कल, ठीक है, डेफिसिट की हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो फिस्कल डेफिसिट यहाँ पर क्या है, मैंने क्या बोला, सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में जो यहाँ पर समस्त घाटा होता है उसे हम क्या बोल रहे हैं, फिस्कल डेफिसिट। इससे सरकार को कितने उस वित्तीय वर्ष में यहाँ पर ऋण लेने की ज़रूरत है, इसका क्या होता है अपने को यहाँ पर पता चलता है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि राजकोषीय घाटे की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, फिस्कल डेफिसिट की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, तो फिस्कल डेफिसिट कब बोल रहे हैं, जब सरकार का टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, या कुल खर्च का मद जब यहाँ पर बड़ा होता है, कौन से इनकम से भैया, गवर्नमेंट किससे यहाँ पर खर्च करेगी, रेवेन्यू इनकम से खर्च करेगी, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, राजस्व आय, क्योंकि पूंजीगत आय क्या होता है, कि भैया सरकार को एक वित्तीय वर्ष में जो उधार से प्राप्त हो, आय होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पूंजीगत आय बोलते हैं। तो कहने का मतलब सरकार अगर खर्च कर रही होगी तो केवल किससे कर रही होगी, किससे करना चाहिए अपने को, राजस्व आय से करना चाहिए। क्योंकि जब अपने को घाटा होगा तभी तो हम यहाँ पर उधारी लेंगे और उसी उधारी का पैसा को हम लोग कहाँ पे शो करेंगे, पूंजीगत आय के रूप में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर शो करेंगे। तो हम क्या देख रहे हैं, जब अपना कुल यहाँ पर खर्च रेवेन्यू इनकम प्लस इसके अलावा सरकार अपनी संपत्ति भी क्या कर सकती है, बेच सकती है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, कुछ असेट या संपत्ति के यहाँ पर बिकवाली से यहाँ पर जो इनकम प्राप्त होगा, प्लस हम लोग क्या देख रहे हैं, इसके अलावा डिसइन्वेस्टमेंट, कंपनियों के डिसइन्वेस्टमेंट या विनिवेश से जो यहाँ पर राशि प्राप्त होगा उसको अगर हम लोग घटा देते हैं और फिर भी कुल खर्च जो होता है अपना यहाँ पर जब ज़्यादा होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, राजकोषीय घाटा। तो ध्यान में रखना, इससे क्या पता चलता है कि सरकार को कितने ऋण की ज़रूरत है, फिर वो अलग-अलग मीडियम से यहाँ पर ऋण प्राप्त करने की क्या करती है सरकार, कोशिश करती है। तो ऋण कहाँ-कहाँ से प्राप्त कर सकती है, अपने पास में दो मीडियम है, एक इंटरनल मीडियम या जिसको हम लोग आंतरिक माध्यम बोलेंगे, दूसरा हम लोग एक्सटर्नल मीडियम या जिसको हम लोग बाह्य माध्यम बोलेंगे। इंटरनल मीडियम में हम क्या देख रहे हैं, हम जनता से लोन ले सकते हैं, हम बैंकों से लोन ले सकते हैं, या आरबीआई को बोल सकते हैं कि चलो भाई आप नया नोट क्या करिए यहाँ पर छापिए, ठीक है कि नहीं। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, ये इंटरनल लोन का क्या है, मीडियम है। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, एक्सटर्नल लोन में फिर कहाँ जाया जा सकता है कि भाई वर्ल्ड बैंक अपने पास में यहाँ पर अवेलेबल है, आईएमएफ यहाँ पर अवेलेबल है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, ब्रिक्स बैंक है, अलग-अलग बैंक में हम लोग जाकर वहाँ से क्या ले सकते हैं, ऋण ले सकते हैं। तो ध्यान में रखिएगा कि राजकोषीय घाटे का अर्थ क्या होता है कि सरकार को एक फाइनेंशियल ईयर में जितने यहाँ पर एक्स्ट्रा पैसे की नीड है अपने यहाँ पर कामकाज चलाने के लिए, उसको हम बोलते हैं यहाँ पर राजकोषीय घाटा। तो देखते हैं हम लोग क्या क्या होगा, बजट घाटा और आंतरिक तथा बाह्य ऋणदार में निवल वृद्धि का योग। तो बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, जैसे बजट घाटा की अगर बात करते हैं तो जब इनकम जो है, ठीक है, एक्सपेंडिचर से कम होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बजट घाटा, प्लस जितना गवर्नमेंट ने यहाँ पर आंतरिक और बाह्य यहाँ पर ऋण लिया हुआ है, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, राजकोषीय घाटा बोलते हैं। तो ऑप्शन ए क्या होगा इसका यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, राजकोषीय घाटे से यहाँ पर क्या तात्पर्य है। तो सेम क्वेश्चन है यहाँ पर, राजकोषीय घाटा मतलब सरकार को एक फाइनेंशियल ईयर में जितना भी यहाँ पर घाटा हुआ है या जितना भी सरकार को यहाँ पर ऋण की ज़रूरत है उस घाटे को हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पर, राजकोषीय घाटा। तो जब हम लोग क्या देख रहे हैं कि कुल व्यय में से, पहला यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं, कुल व्यय में से हम लोग क्या देख रहे हैं, राजस्व प्राप्ति प्लस ऋणों की वसूली प्लस विनिवेश से प्राप्तियों को हम लोग क्या कर दे रहे हैं यहाँ पर, घटा दे रहे हैं। तो सेम हम लोग यहाँ पर फॉर्मूला देखे थे, ठीक है कि नहीं। तो कहने का मतलब जो भी हम लोग यहाँ पर, ठीक है, आ, जो कुल व्यय में से हम लोग जब, जब हमारा कुल व्यय क्या हो जाता है यहाँ पर बढ़ जाता है हमारे सारे इनकम से, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, राजकोषीय घाटा हम लोग यहाँ पर बोलते हैं। तो भाई सीधी सी बात है, ऑप्शन ए ही क्या है यहाँ पर करेक्ट है, क्योंकि हमने क्या देखा था जब टोटल एक्सपेंडिचर हमारे रेवेन्यू इनकम प्लस डिसइन्वेस्टमेंट हो गया, या फिर सरकार अपने असेट बेच के यहाँ पर जो कमा रही है, ऐसे इनकम से भी यहाँ पर जब ज़्यादा हो जाए हमारा एक्सपेंडिचर तो उसको हम लोग क्या बोले थे यहाँ पर, सीधी सी बात है फिस्कल डेफिसिट बोले थे। तो ध्यान में रखिएगा ये क्या है अपना फिस्कल डेफिसिट, और ऑप्शन ए क्या होगा अपना यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन ये बोलता है कि यदि सकल राजकोषीय घाटे में, या हम लोग बात करते हैं ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट की, हम लोग जब यहाँ पर बात करते हैं में से ब्याज भुगतान को या जो इंटरेस्ट हम लोग यहाँ पर पे कर रहे हैं को अगर निकाल दिया जाता है तो जो उसका शेष बचेगा उसे हम क्या कहेंगे। तो चलो इसको फॉर्मूला के तौर पे हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ पर प्रश्न बोलता है कि फिस्कल डेफिसिट से जब हम लोग यहाँ पर इंटरेस्ट जो यहाँ पर पे कर रहे हैं उसको जब हम लोग यहाँ पर घटा देते हैं तो क्या बचता है। तो देखो फिस्कल डेफिसिट क्या होता है कि सरकार को एक वित्तीय वर्ष में जो संपूर्ण यहाँ पर सरकार का घाटा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर फिस्कल डेफिसिट। दैट मीन सरकार को उस फाइनेंशियल ईयर को रन करने के लिए उतने एक्स्ट्रा पैसे की क्या पड़ती है, ज़रूरत पड़ती है। ये हमने पिछले प्रश्न में क्या किया था, यहाँ पर इसे देखा था। तो हम क्या देख रहे हैं कि फिस्कल डेफिसिट में भाई सरकार अगर उस वित्तीय वर्ष में यहाँ पर लोन लेकर रखी होगी तो और कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर लोन लेकर रखी है दैट मीन्स सरकार की इनकम कम है और खर्च क्या है यहाँ पर ज़्यादा है। तो भाई सरकार को उस फाइनेंशियल ईयर में खर्चे करने के लिए ऋण की क्या पड़ी, आवश्यकता पड़ी। तो अगर ऋण लिए हैं तो सरकार को उसका इंटरेस्ट भी क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। और देखो इंटरेस्ट पे करने के लिए क्या सरकार के पास में यहाँ पर पैसे हैं क्या, नहीं, ऑलरेडी पहले से पैसे कम हैं तो सरकार ने यहाँ पर क्या लिया है, ऋण लिया है। अब उस ऋण के ऊपर भी सरकार को क्या चुकाना है, यहाँ पर ब्याज चुकाना है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब सरकार यहाँ पर ऋण ले रहा होगा तो ब्याज चुकाने के लिए भी कुछ पैसे की व्यवस्था वो पहले से करके यहाँ पर रखा होगा, और वो ब्याज के स्वरूप जो उस वित्तीय वर्ष में पैसा सामने वाले को दिया जाना है वो भी उस राजकोषीय घाटे के की जो जो यहाँ पर राशि आएगी उसमें वो यहाँ पर क्या होगी, इंक्लूडेड होगी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार को एक्चुअल में आ, उतने पैसे की उस फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर ज़रूरत नहीं थी। तो चूंकि हम लोग को, हम क्या देख रहे हैं कि सपोज करो कि सौ रुपया की यहाँ पर सरकार को यहाँ पर ज़रूरत थी, लेकिन इस सौ रुपया की ज़रूरत थी, भाई हम क्या देख रहे हैं कि सरकार को इसके ऊपर में ब्याज भी चुकाना है। अगर सपोज करो टेन परसेंट इसका, इसके ऊपर में ब्याज चुकाना है तो दस बटे सौ दैट मीन्स दस रुपया उसको ब्याज भी चुकाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब सरकार यहाँ पर ज़रूरत सौ रुपये की थी, लेकिन सरकार ऋण कितना लेकर रखा हुआ है, दस रुपये और, दैट मीन्स एक सौ दस रुपये यहाँ पर और लेकर रखा है, रखा है कि नहीं। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि अगर फिस्कल डेफिसिट, भाई फिस्कल डेफिसिट कितना होगा, जितना सरकार ने क्या किया है यहाँ पर लोन लिया है। फिर हम लोग क्या देख रहे हैं कि फिस्कल डेफिसिट टोटल में से इंटरेस्ट पे करने के लिए कितना लिया है, दस। तो दैट मीन्स इससे ये पता चलता है कि सरकार को एक्चुअल में कितने पैसे की यहाँ पर ज़रूरत थी। अगर जो ऋण चुका रहे हैं या ऋण के स्वरूप में जो हम लोग यहाँ पर पैसा लिए हैं उसमें जो ब्याज चुका रहे हैं अगर उसको यहाँ पर हटा दिया जाता है तो क्या पता चलेगा दोस्तों अपने को कि कितने एक्चुअल में सरकार को इस फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर पैसे की नीड थी। तो कहने का मतलब अगर ऑप्शन की वाइज हम लोग यहाँ पर बात करें तो देखो यदि सकल राष्ट्रीय सॉरी राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान को अगर निकाल दिया जाता है तो जो शेष बचेगा उसे हम क्या कहेंगे, तो शेष बचेगा उसको हम लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, सकल प्राथमिक घाटे की हम लोग नाम से क्या करेंगे उसे हम लोग यहाँ पर जानेंगे। तो एक्चुअल में हम लोग क्या देख रहे हैं कि प्राथमिक घाटा हम लोग को कितना हुआ था यहाँ पर, सौ ही रुपया हुआ था, लेकिन उसमें हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, चूंकि ब्याज की राशि भी वहाँ पर जोड़ी गई थी और टोटल हमारा यहाँ पर जो फिस्कल डेफिसिट है वो कितना यहाँ पर दिख रहा था, एक सौ दस रुपया दिख रहा था। क्लियर है दोस्तों? तो हम लोग क्या देखेंगे कि सकल प्राथमिक घाटा, तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, इसे हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी डेफिसिट के नाम से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर जानेंगे। तो प्राइमरी डेफिसिट होता है फिस्कल डेफिसिट में से अगर जो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उसको हम लोग घटा देते हैं तो उसे क्या बोला जाता है, प्राइमरी डेफिसिट बोला जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि भारत में राज राजस्व घाटे से क्या तात्पर्य है। अब राजस्व आय हमने यहाँ पर पढ़ा, राजस्व व्यय हमने यहाँ पर पढ़ा। राजस्व आय किसको बोलते हैं कि सरकार को एक फाइनेंशियल ईयर में अपने सारे सोर्सेज से प्राप्त इनकम को हमने क्या बोला यहाँ पर, राजस्व या रेवेन्यू इनकम बोला। <clears throat> वही हम राजस्व जब यहाँ पर व्यय की बात करते हैं तो सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में किया गया वो खर्च, ठीक है ना, जिससे सरकार को आय की यहाँ पर उम्मीद नहीं होती, इवन दो उसको आय यहाँ पर प्राप्त नहीं होती, ऐसे खर्च को हम लोग क्या बोले यहाँ पर, राजस्व व्यय बोले। कहने का मतलब राजस्व आय कि अगर जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो जितना भी उसमें पैसा होगा भाई वही गवर्नमेंट का यहाँ पर इनकम होगा, क्योंकि पूंजीगत आय क्या होता है, वो तो उधार का पैसा होता है, तो राजस्व आय ही यहाँ पर इनकम होता है। तो दैट मीन्स जितना इनकम होगा उससे ही अपने को क्या करना चाहिए, यहाँ पर खर्च करना चाहिए। करना चाहिए कि नहीं दोस्तों? और खर्च कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं भाई, एक राजस्व व्यय होता है, दूसरा यहाँ पर पूंजीगत व्यय होता है, होता है कि नहीं? लेकिन राजस्व व्यय से सरकार को इनकम नहीं होता, पूंजीगत व्यय से सरकार को इनकम होता है। तो अगर राजस्व घाटा की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो गवर्नमेंट क्या बोलता है यहाँ पर कि जितना इनकम रहेगा उतना ही यहाँ पर खर्च करना चाहिए, उतना ही यहाँ पर रेवेन्यू खर्च करना चाहिए, ताकि उपभोग के लिए अपने को एक्स्ट्रा मनी की यहाँ पर आवश्यकता ना पड़े। क्योंकि पूंजीगत में व्यय करेंगे तो बट ऑब्वियस फ्यूचर में अपने को क्या दे देगा, वो भाई प्रॉफिट दे देगा। तो कहने का मतलब गवर्नमेंट ये बोलता है यहाँ पर राजस्व घाटा से ये निकालता है कि सरकार उपभोग के लिए कितना यहाँ पर ज़्यादा खर्च कर रही है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देखेंगे, जब रेवेन्यू डेफिसिट की जब यहाँ पर बात की जाएगी तो रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है यहाँ पर, अपना total revenue expenditure, that means हम लोग क्या देखेंगे यहाँ पर, राजस्व व्यय को जब हम लोग किससे घटा दें यहाँ पर, रेवेन्यू इनकम से हम लोग यहाँ पर घटा देते हैं, या राजस्व आय से जब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर घटा देते हैं, तो उसे ही हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, राजस्व घाटा या रेवेन्यू डेफिसिट। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, जब राजस्व व्यय जो है वो राजस्व आय से भी क्या हो जाए यहाँ पर ज़्यादा हो जाए, तो कहने का मतलब सरकार उन चीज़ों पर ज़्यादा खर्चा कर रही है जहां से सरकार को इनकम होने ही नहीं वाली है। दैट मीन्स ये तो सरासर सरकार के लिए यहाँ पर क्या है, एक घाटे की क्या है यहाँ पर स्थिति है। तो इसे ही हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, रेवेन्यू डेफिसिट या राजस्व घाटे के नाम से हम लोग जानते हैं, जो कि ये बताता है कि सरकार उपभोग के लिए कितना यहाँ पर खर्च कर रही है या कंजम्पशन पर कितना ज़्यादा यहाँ पर खर्च करती है। तो चलिए ऑप्शन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो भारत में राजस्व घाटे से तात्पर्य है कि पहला, भारत सरकार को अपने उन व्यय के वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो कि पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण करते हैं। तो भाई पूंजीगत परिसंपत्ति किसको बोलते हैं कि भाई कैपिटल असेट की यहाँ पर बात की जा रही है। कैपिटल असेट किसको बोलते हैं, जो भविष्य में और हमारे इनकम को क्या कर दे यहाँ पर बढ़ा दे। लाइक मशीन, मैंने पहले ही बोला था कि यहाँ पर जैसे सरकार मशीन पर यहाँ पर खर्च करती है तो शुरुआत में तो उसका यहाँ पर सरकार का खर्चा हुआ, लेकिन जब वो मशीन रन करना चालू करेगी तो सरकार को इनकम जनरेट हो जाएगा, होगा कि नहीं। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि कैपिटल फॉर्मेशन का निर्माण करते समय ये खर्च करती है क्या, बिल्कुल भी नहीं। तो ऑप्शन ए क्या होगा, गलत होगा। दूसरा हम क्या देख रहे हैं, भारत सरकार को या भारत को सरकार को अपने उन व्ययों के वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करती है। तो बिल्कुल ये ऑप्शन क्या होगा, बी करेक्ट होगा, क्योंकि हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि राजस्व व्यय जो है वो राजस्व आय से क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो यहाँ पर केवल राजस्व व्यय की यहाँ पर बात की जा रही है, ना कि यहाँ पर ठीक है पूंजीगत व्यय की बात की जा रही है। तो राजस्व व्यय मतलब सरकार के द्वारा किया गया वो खर्चा जैसे सरकार को इनकम नहीं होता, दैट मीन्स कोई भी पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं होता है, ऐसे संपत्ति को हम लोग क्या बोलते हैं भाई, ऐसे खर्च को हम लोग क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो ऑप्शन बी क्या होगा इसका यहाँ पर दोस्तों, करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्व घाटे में से पूंजीगत परिसंपत्तियों के सृजन हेतु अनुदान घटाने पर हम यहाँ पर प्राप्त करते हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि अगर रेवेन्यू डेफिसिट में से हम लोग उस राशि को यहाँ पर घटा देते हैं जो कि कैपिटल फॉर्मेशन के लिए क्या की गई यहाँ पर इस्तेमाल की गई है, तो इसे क्या कहेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि राजस्व घाटे की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, या जब हम यहाँ पर बात करते हैं रेवेन्यू डेफिसिट की, तो रेवेन्यू डेफिसिट में हम लोग क्या देखे थे कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर या राजस्व जो व्यय है वो अपना रेवेन्यू इनकम से क्या हो जाता है यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं यहाँ पर राजस्व घाटा कहते हैं, कहते हैं कि नहीं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर जब रेवेन्यू डेफिसिट की यहाँ पर जब बात की जाती है तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर रेवेन्यू इनकम से क्या रहता है अपना यहाँ पर ज़्यादा रहता है। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर सरकार के द्वारा किया गया वो खर्च होता है जिसमें सरकार को यहाँ पर कोई भी इनकम जनरेट नहीं होता, किसी भी परिसंपत्ति या पूंजीगत परिसंपत्ति का उसमें कोई भी निर्माण यहाँ पर नहीं होता। ऐसे खर्च को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर सरकार के काफ़ी सारे यहाँ पर क्या है खर्च हैं। जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार ने यहाँ पर सेना पे खर्च किया, उससे गवर्नमेंट को इनकम यहाँ पर नहीं हो रहा है। भाई सरकार ने यहाँ पर क्या देख, देखा, आयुष्मान भारत जैसे योजना पे यहाँ पर खर्च किया, सरकार को वहाँ पर उससे कोई भी इनकम नहीं होता। जैसे देख रहे हैं हम लोग कि वृहत स्तर पर गवर्नमेंट ने यहाँ पर वैक्सीनेशन के प्रोग्राम यहाँ पर चलाए हैं। भाई ये वो किस प्रकार का एक्सपेंडिचर होगा गवर्नमेंट का, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा, उससे सरकार को यहाँ पर इनकम नहीं हो रहा है, क्योंकि हम सभी को यहाँ पर फ्री में यहाँ पर पीएचसी के माध्यम से यहाँ पर क्या लगा है, टीका लगा है, तो उससे सरकार को इनकम हुआ, हमने कुछ पे किया क्या, नहीं किया। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, सरकार अपने आय का बहुत बड़ा हिस्सा राज्यों को क्या दे देता है यहाँ पर, ठीक है ना, दान में दे देता है। तो राज्यों को दान में दिया, दान में देने का कहने का मतलब राज्य उनको रिपीट तो वापस तो नहीं करेंगे, तो दैट मीन्स वो गवर्नमेंट का कैसा खर्च है यहाँ पर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। लेकिन तभी यहाँ पर राज्यों ने जैसे ही राज्यों को यहाँ पर पैसा मिला, राज्यों को जितना भी पैसा आया यहाँ पर, सपोज करो थाउजेंड करोड़ रुपया आया, ठीक है ना भाई, हम क्या देख रहे हैं कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जिससे सरकार को इनकम जनरेट ना हो, ठीक है। और ये पैसा किसको दे दिया गया, राज्यों को। राज्य जैसे ही इस पैसे को लिए, इनमें से कुछ पैसे को उसने यहाँ पर एज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या कर दिया, यहाँ पर खर्च कर दिया, मतलब कोई मशीन खरीद लिया। तो मशीन खरीद लिया तो जो मशीन चलेगी तो राज्य सरकार को इनकम करने लगेगी। तो कहने का मतलब हम क्या देख रहे हैं, वो पैसा तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के पार्ट में यहाँ पर दिखाया था, तो क्या वो एक्चुअल में सरकार का यहाँ पर घाटा था, क्या केंद्र सरकार का? नहीं। क्यों घाटा नहीं था? क्योंकि राज्यों ने उसको एज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या कर लिया, उसको यूज कर लिया। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि वो वास्तविक में केंद्र सरकार का घाटा यहाँ पर नहीं था, उससे हम क्या देख रहे हैं, उस पर कुछ पैसों से यहाँ पर पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण या कैपिटल फॉर्मेशन के निर्माण के लिए उस पैसे को क्या कर दिया गया है, लगा दिया गया है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देखेंगे, जब कैपिटल फॉर्मेशन की जाने वाली राशि को जब हम लोग यहाँ पर घटा देते हैं तो उससे प्रभावी राजस्व घाटा हमको क्या होता है, यहाँ पर प्राप्त होता है। तो ध्यान में रखना, हम लोग क्या देख रहे हैं, प्रभावी राजस्व घाटा क्या होगा, जब हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर राजस्व घाटे में से हम पूंजीगत परिसंपत्तियों के सृजन करने वाली यहाँ पर राशि को क्या कर देते हैं, घटा देते हैं, तो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं फिर। और अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि हीनार्थ प्रबंधन से मुद्रास्फीति होती है। एक तो सबसे पहले हम लोग हीनार्थ प्रबंधन या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर डेफिसिट फाइनेंसिंग या हीनार्थ प्रबंधन, इससे मुद्रा की, तो देखो पहला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, कथन क्या बोल रहा है कि हीनार्थ प्रबंधन से मुद्रा स्फीति होती है। मुद्रा स्फीति या जिसे हम क्या बोलते हैं यहाँ पर इन्फ्लेशन बोलते हैं। दूसरा यहाँ पर कारण बोलता है इससे मुद्रा की आपूर्ति, दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, इससे जो मनी सप्लाई है वस्तु एवं सेवाओं की तुलना में अधिक हो जाती है। तो दैट मीन्स मनी सप्लाई क्या हो जा रही है यहाँ पर, इंक्रीज हो जा रही है। ठीक है कि नहीं? तो यहाँ पर दो चीज़ यहाँ पर बोला है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ये डेफिसिट फाइनेंसिंग क्या है। देखो जैसे ही हम लोग क्या देख रहे हैं कि सर ऑलरेडी हम लोग जानते हैं यहाँ पर कि सरकार की, भारत सरकार की इनकम क्या है यहाँ पर कम है और एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट की क्या है यहाँ पर ज़्यादा है। तो सरकार की इनकम कम है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, तो अपने खर्चे चलाने के लिए सरकार को क्या लेना पड़ता है यहाँ पर, ऋण पर लेना पड़ता है। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग जो है वो बजट, बजटिंग का एक यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पार्ट रहा है, जिसमें हम लोग क्या देखते हैं कि जैसे ही सरकार को यहाँ पर घाटा हुआ दिखता है, ठीक है ना, तो सरकार तुरंत मार्केट से लोन लेना क्या कर देता है यहाँ पर चालू कर देता है। जैसे डेफिसिट फाइनेंसिंग या हीनार्थ प्रबंधन किसको बोल रहे हैं, सरकार क्या करेगा यहाँ पर जनता से ऋण लेना क्या किया, चालू किया। अगर जनता से ऋण की यहाँ पर प्राप्ति पूरी नहीं हो पा रही है, उसकी ऋण की जो यहाँ पर नीड है वो पूरी नहीं हो पा रही है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, अन्य कोई वित्तीय संस्थान से वो ऋण लेना क्या करेगा, चालू करेगा। अगर तब भी उसकी यहाँ पर खर्चों की यहाँ पर पूर्ति ना हो तो सरकार जो है वो एडहॉक बिल वगैरह जारी करेगा और विदेशों से यहाँ पर पैसा लेना क्या करेगा, कर्ज लेना क्या करेगा, स्टार्ट करेगा। फिर भी उसको यहाँ पर ऋण की पूरी यहाँ पर आवश्यकता जो है जितनी थी उतनी यहाँ पर पूरी ना हो पाए, उतना ऋण ना मिल पाए, तो आरबीआई को नए नोट जारी करने के लिए यहाँ पर बोलेगा। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि इस कंडीशन में सरकार बार बार क्या ले रहा है यहाँ पर, ठीक है, बजटीय घाटा होने के कारण बार बार सरकार अलग अलग मीडियम से क्या ले रहा है, यहाँ पर ऋण ले रहा है। तो कहने का मतलब जब ऋण लेगा तो एक्स्ट्रा पैसा हमारे इकोनॉमी में क्या करने लगेगा, फ्लो करने लगेगा। तो देखो हिनात प्रबंधन से मुद्रास्फीति होती है, ये तो क्या हो गया अपना करेक्ट हो गया, क्योंकि जब जब सरकार यहाँ पर ऋण लेगा या आरबीआई नया नोट छापेगा तो नया नोट कहाँ पे पहुंचेगा, मार्केट में पहुंचेगा। और जब नया नोट मार्केट में यहाँ पर पहुंचेगा तो बट ऑब्वियस हम लोग क्या देख रहे हैं, इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति क्या होगी यहाँ पर बढ़ जाएगी। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, इसे मुद्रा की आपूर्ति वस्तुओं और सेवाओं की तुलना में अधिक हो जाती है। तो हम क्या देख रहे हैं कि भाई जो पैसा यहाँ से आ रहा है वो एक्स्ट्रा पैसा भी कहाँ पर पहुँचेगा, मार्केट में पहुंचेगा। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं कि मनी सप्लाई क्या हो जा रही है यहाँ पर, इंक्रीज हो जा रही है, है कि नहीं दोस्तों। तो चलो हम लोग देखते हैं यहाँ पर कथन और कारण दोनों क्या हो रहा है यहाँ पर करेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ऑप्शंस पे हम लोग जाते हैं, ए तथा आर दोनों सही है, परंतु ए आर ए की सही व्याख्या है। तो ये ऑप्शन क्या होगा अपना यहाँ पर करेक्ट होगा। कथन और कारण दोनों क्या है यहाँ पर सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। घाटे की वित्त व्यवस्था, अगेन यहाँ पर बात कर दी गई, डेफिसिट फाइनेंसिंग की यहाँ पर बात कर दी गई, डेफिसिट फाइनेंसिंग या घाटे की वित्त व्यवस्था में व्यय और राजस्व का अंतर अतिरिक्त कागजी मुद्रा छापकर करते हैं। अभी हमने यहाँ पर देखा कि भाई आरबीआई नए नोट क्या करने लगता है, यहाँ पर छापने लगता है। इस युक्ति का उद्देश्य आर्थिक विकास है, परंतु यदि यह विफल हुई तो इससे क्या स्थिति उत्पन्न हो सकती है। तो देखो सरकार भाई ऋण किस लिए ले रहा है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का यहाँ पर विकास हो सके, डेवलपमेंट के काम यहाँ पर ना रुके। और जैसे जैसे ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर नोट छाप रहा है, भाई आर्थिक विकास के लिए यहाँ पर अलग अलग जगह यहाँ पर पैसा निकाल लगा रहा है, और अगर मिसमैनेजमेंट कहीं पर हो जाए तो हम क्या देख रहे हैं, मिसमैनेजमेंट होगा तो उसका कुप्रभाव भी अपने को इकोनॉमी में यहाँ पर या अर्थव्यवस्था में पड़ता हुआ हम लोग को दिखेगा। तो बट ऑब्वियस जब गवर्नमेंट या आरबीआई नया नोट छापता है तो वो मार्केट में आता है, मार्केट में आता है और महंगाई को क्या करता है, बढ़ा देता है, क्योंकि मनी सप्लाई क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, और मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन का सिचुएशन अपने को यहाँ पर मार्केट में देखने को मिलता है। तो हम क्या देख रहे हैं कि भाई यदि ये विफल हुई तो कौन सी स्थिति निर्मित करेगी, मुद्रा स्फीति की निर्मित स्थिति क्या करेगी, ये निर्मित करेगी। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर F R B M act, ठीक है कि नहीं, fiscal responsibility and budget management, ठीक है कि नहीं, या financial responsibility and budget management की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो हम लोग क्या देख रहे हैं, F R B M act या राजकोषीय fiscal responsibility and budget management act Bharat में कब पारित किया गया था? तो ये जो एक्ट है 2003 में लाया गया था, और किस लिए लाया गया था, फाइनेंशियल डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये वित्तीय अनुशासन को अर्थव्यवस्था में बनाए रखने के लिए, अब वित्तीय अनुशासन क्या होता है कि भाई सरकार यहाँ पर सिर्फ ज़रूरत के चीज़ों के लिए यहाँ पर क्या ले, कर्ज ले। अदरवाइज हम लोग क्या देखे थे कि मुद्रास्फीति जैसे यहाँ पर समस्या क्या हो सकती है मार्केट में देखने के लिए मिल सकती है। या हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार का राजस्व जो यहाँ पर घाटा है वो कम होना चाहिए, क्योंकि देखो राजस्व घाटा क्या बताता है कि सरकार कंजम्पशन पे कितना खर्चा कर रही है। तो दैट मीन्स हम यहाँ पर लाख रुपया अगर पिज़्ज़ा खाने के लिए यहाँ पर लोन ले लेंगे तो सही नहीं होगा। भाई लाख रुपया लोन ले, लेकिन वो किसके लिए होना चाहिए, इन्वेस्टमेंट होने के लिए यहाँ पर होना चाहिए कि जो एक लाख रुपया मैंने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए लोन लिया होगा, अगर किसी सही जगह इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो एक लाख मेरा यहाँ पर दो लाख कल के दिन में बनकर मुझको क्या होगा, मिलेगा। तो एक में कंजम्पशन के लिए ज़्यादा यहाँ पर खर्च हो रहा है और एक में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए खर्च हो रहा है। तो सरकार राजस्व घाटा क्या बताता है कि कंजम्पशन पर कितना खर्च ज़्यादा यहाँ पर हो रहा है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि कंजम्पशन पे खर्चा क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, या जितना यहाँ पर पैसा है उतना ही होना चाहिए। देखो ऋण लेना अच्छी बात है, लेकिन ऋण का उद्देश्य क्या होना चाहिए, पूंजीगत प्राप्ति या पूंजी निर्माण के उद्देश्य यहाँ पर होना चाहिए। तो देखो इस हेतु हम लोग क्या देख रहे हैं, वित्तीय अनुशासन को प्राप्त करने के लिए एक एफ आर बी एम एक्ट यहाँ पर 2003 में क्या किया गया था, लाया गया था, जिसका काम क्या था कि भाई अलग-अलग पहलुओं में या अलग-अलग जो घाटा अपने को यहाँ पर हो रहा है उस घाटे को हम लोग को क्या करना, लिमिटेड रखना। ठीक है कि नहीं दोस्तों? तो ध्यान में रखना, हम लोग क्या देख रहे हैं, एफ आर बी एम जो यहाँ पर एक्ट लाया गया था, कब लाया गया था, 2003 में लाया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बोलता है भारत सरकार के आय का सबसे बड़ा यहाँ पर स्रोत क्या है। तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं आय की, हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो अगर बजट 2022-23 की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो हम लोग क्या देख रहे हैं, सरकार अभी भी वर्तमान में सर्वाधिक जो आय है वो उधार या ऋण से ही क्या करता है, यहाँ पर प्राप्त करता है। तो ध्यान में रखिएगा, भारत सरकार के आय का सबसे बड़ा स्रोत वर्तमान में क्या है, यहाँ पर उधार ही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित केंद्रीय बजट 2020-21 के अनुमानित आय के स्रोत हैं। ये 20-21 नहीं, ये 2022-23 कीजिएगा। निम्नलिखित केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुमानित आय के स्रोत हैं। सूची एक को सूची दो के साथ में यहाँ पर सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही मिलान कीजिए। तो हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि 2022-23 की बजट पे, इन्हें सुधार लीजिएगा आप, 2022-23 के यहाँ पर बजट में हम लोग क्या देख रहे हैं, कौन-कौन से क्षेत्र से कितना कितना यहाँ पर सरकार इनकम यहाँ पर एक्सपेक्ट करता हुआ यहाँ पर चल रहा है। तो जैसे निगम कर की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, कॉर्पोरेट टैक्स की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, दूसरा हमने यहाँ पर आयकर की यहाँ पर बात की, इनकम टैक्स की हम लोग यहाँ पर बात की, सीमा शुल्क की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है, वही हम लोग क्या देख रहे हैं, केंद्रीय उत्पाद शुल्क की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं कि बजट में इनके लिए यहाँ पर क्या प्रावधान रखा गया है। तो जैसे पिछले क्वेश्चन में हम लोग क्या देखे कि सरकार के इनकम का सबसे बड़ा सोर्स क्या है, तो उधार है। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर यहाँ पर बोला जाए कि सरकार के डायरेक्ट टैक्स का सबसे बड़ा यहाँ पर सोर्स क्या है, तो कौन सा कर है, निगम कर है। तो ध्यान में रखना, वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं, निगम कर में निगम कर से टोटल हंड्रेड परसेंट में से पंद्रह परसेंट यहाँ पर सरकार को आय की यहाँ पर क्या है, उम्मीद है। वही आयकर में भी पंद्रह परसेंट है, लेकिन कुछ पॉइंट यहाँ पर कम है, तो ध्यान में रखना पंद्रह प्रतिशत के लगभग है यहाँ पर। दूसरी सबसे बड़ी मद है यहाँ पर डायरेक्ट टैक्स की। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, सीमा शुल्क से पाँच प्रतिशत यहाँ पर आय की क्या है सरकार को उम्मीद है। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से सात प्रतिशत की यहाँ पर क्या है उम्मीद है। तो इसका कोड क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन ए ही यहाँ पर इसका क्या है करेक्ट है। निगम कर पंद्रह प्रतिशत योगदान रखता है, आयकर पंद्रह प्रतिशत योगदान रखता है, सीमा शुल्क पाँच प्रतिशत योगदान रखता है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क का योगदान हम लोग क्या देख रहे हैं सात प्रतिशत तक यहाँ पर हो सकता है। तो ध्यान में रखिए 2022-23 की ये आय की सबसे प्रमुख यहाँ पर क्या है मदे हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2022-23 बजट के अनुसार भारत का चालू राजकोषीय घाटा यहाँ पर कितना अनुमानित है, या हम लोग क्या देख रहे हैं, एक लक्षित या टारगेटेड राजकोषीय घाटे का अनुमान के यहाँ पर बारे में यहाँ पर पूछा है, किसके, टारगेटेड फिस्कल डेफिसिट की यहाँ पर बात पूछा है जो 2022-23 के बजट में यहाँ पर क्या है अनुमानित। तो ध्यान में रखना, हम लोग क्या देख रहे हैं कि 2022-23 के बजट के अनुसार भारत का चालू राजकोषीय घाटा जो अनुमानित है वो कितना है, छः दशमलव चार प्रतिशत। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि राजकोषीय नीति से यहाँ पर क्या है संबंधित है। यहाँ से भी बहुत सारे जो प्रश्न हैं वो परीक्षा में यहाँ पर अपेक्षित रहते हैं। ठीक है कि नहीं दोस्तों? तो उम्मीद है आपको यहाँ पर ये पूरा पार्ट यहाँ पर समझ में आया होगा। बहुत ही जल्द हम लोग यहाँ पर अगला वीडियो लेकर आते हैं जो कि आप जो कि मनी एंड बैंकिंग से क्या होगा यहाँ पर संबंधित होगा और जो आपके प्रारंभिक परीक्षा के लिए काफ़ी क्या है यहाँ पर महत्वपूर्ण है। तब तक के लिए धन्यवाद।